Hello everyone, welcome to our YouTube channel ITI Education. तो गाइस, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैं आप लोग को रेलवे भर्ती के रिगार्डिंग बात करूंगा, एएलपी टेक्नीशियन भर्ती के बारे में। और लास्ट टाइम रिक्रूटमेंट जो 2018 में आया था, अभी आप लोग को पता ही है 2022 चल रहा है और 4 साल होने जा रहा है और इस साल पॉसिबिलिटी ज़्यादा है रिक्रूटमेंट आने का। मैं आप लोग को बताऊंगा कौन से मंथ में एक्सपेक्ट है, जो लीक्स वगैरह निकल कर आ रहा है कि कौन से मंथ में आएगा। मैं आप लोग को बताऊंगा, लास्ट में बताऊंगा। उससे पहले हम लोग डिस्कशन करेंगे लास्ट टाइम जो एडवर्टीजमेंट के अनुसार क्या मांगा गया था, एलिजिबिलिटी क्या था, सैलरी क्या बोला गया था, एज लिमिट क्या था, सिलेबस क्या था, सिलेक्शन प्रोसेस क्या था, सारा डिटेल मैं आप लोग को बताऊंगा। तो वीडियो को आप लोग को क्या करना है, अंत तक देखना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं पोस्ट की बात कर लेता हूँ। तो पोस्ट वगैरह का जो लीक्स है वो कहीं कहीं पे बोला जा रहा है चालीस हज़ार, कहीं कहीं पे बोला जा रहा है साठ हज़ार, कहीं कहीं बोला है अस्सी हज़ार। लेकिन हम लोग मिनिमम एक एक्सपेक्ट कर रहे हैं डाटा चालीस हज़ार प्लस। लास्ट टाइम जो रिक्रूटमेंट आया था वो छब्बीस हज़ार था, लेकिन मैं इस पर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ चालीस हज़ार प्लस। तो मैं आप लोग को बताऊंगा कब आने का उम्मीद है। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं जो इसमें जान लेते हैं जो इम्पोर्टेंट डिटेल वगैरह है। तो सभी से मैं हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा यार, इस तरह का वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन कॉल कर दीजिएगा ताकि आप लोग के पास नोटिफिकेशन पहुंचे, और अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। अब चलिए मैं आप लोग को एक एक करके सारा डिटेल बताता हूँ फुल नोटिफिकेशन के साथ में। तो देख सकते हैं ये फुल नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था, जिसका एडवर्टीजमेंट नंबर था C N by zero one by दो हज़ार अठारह। ये एडवर्टीजमेंट नंबर था। यहाँ पे देख सकते हैं government of India ministry of railway railway recruitment board. तो यहाँ पे इस तरह का कुछ इमेजेस वगैरह लगा हुआ था। यहाँ पे टेक्नीशियन वगैरह देख सकते हैं, यहाँ पे एलपी है और यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये फॉर्म आप लोग का स्टार्टिंग में देख सकते हैं, आप लोग का जनवरी सॉरी फरवरी मार्च में आया था और 2022 में ये चार साल होने को जा रहा है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले बता दूँ कि यहाँ पे जो सैलरी है वो आप लोग को अच्छा खासा मिलता है। लेवल टू का सैलरी है as per seven C P C. Basic यहाँ पे इनिशियली उन्नीस हज़ार नौ सौ है। एज़ पर मान के चलते हैं, नॉर्मली ओवरऑल बात करूँगा तो टेक्नीशियन का तीस हज़ार प्लस ही बन जाता है। Then ALP का तो ज़्यादा बनता है। एएलपी का जो अलाउंस वगैरह होता है, रनिंग अलाउंस होता है, जो और भी अलाउंस मिला करके ज़्यादा बन जाता है, पैंतीस चालीस हज़ार प्लस बनता है आप लोग का एएलपी का सैलरी। मैं ये एक्सपेक्ट बता रहा हूँ, एग्जैक्टली तो मैं नहीं बता सकता हूँ, ठीक है, वो विभाग में जाने के बाद ही आप लोग को पता चलेगा। लेकिन यहाँ पे सैलरी आप लोग को अच्छा खासा मिलेगा, इसमें कोई भी डाउट वाली बात नहीं। उन्नीस हज़ार नौ सौ यहाँ पे इनिशियली पे बोला गया है एज़ पर जो अलग अलग अलाउंसेस होती है वो मिला करके। लेकिन एएलपी का टेक्नीशियन से थोड़ा ज़्यादा बनता है, एएलपी का ज़्यादा बनता है टेक्नीशियन से, ठीक है। चूँकि ये ड्यूटी जो होता है ये रनिंग ड्यूटी होता है एएलपी का, टेक्नीशियन का आप सभी को पता ही होगा, वर्कशॉप में भी होता है, किसी किसी का रनिंग भी होता है, वो रिक्वायरमेंट के अनुसार रहता है।
अब यहाँ पे सैलरी का चर्चा हो गया है। एज की बात करूँ तो 18 से 28 साल मांगा गया था लास्ट टाइम। ये देखिए, ये इस टाइम पे एडवर्टाइजमेंट निकलेगा तो थोड़ा मोड़ा चेंजेस वगैरह भी हो सकता है, लेकिन मैं लास्ट टाइम के अनुसार ये मैं आप लोग को बता रहा हूँ। तो उस टाइम 18 से 28 साल मांगा गया था। रिलैक्सेशन एस सी वालों के लिए 5 साल, ओबीसी वालों के लिए 3 साल मिला था। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस गाइज था, दो स्टेज में सीबीटी हुआ था, स्टेज वन और स्टेज टू। तो ये दोनों स्टेज एएलपी टेक्नीशियन दोनों के लिए लागू था। और बाद बाकी सिर्फ एएलपी वालों को एक साइको टेस्ट देना पड़ता था, जो कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट हुआ था, वो सिर्फ एएलपी वालों को देना पड़ता है, टेक्नीशियन वालों को नहीं देना पड़ता है। मैं आप लोग को नीचे में दिखाऊंगा क्या क्या पूछा जाता है। यहाँ पे निगेटिव मार्किंग दोनों स्टेज में रहता है, वन बाई थर्ड आप लोग का निगेटिव मार्किंग रहता है। ये आप लोग को हो गया, निगेटिव मार्किंग रहता है यहाँ पे। उसके बाद नीचे में स्क्रॉल कर लेता हूँ तो देखिए लास्ट टाइम टोटल छब्बीस हज़ार पाँच सौ दो वैकेंसी निकला था, बोर्ड के अनुसार निकला था, अलग अलग बोर्ड में अलग अलग एएलपी और टेक्नीशियन का यहाँ पे रिक्वायरमेंट था। यहाँ पे देख सकते हैं सीट वगैरह यहाँ पे सभी लिखा गया है। देखिए यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड आप लोग को अच्छा खासा मांगती है रेलवे। यहाँ पे जो एएलपी का होता है वहाँ पे आप लोग को ए वन स्टैंडर्ड मेडिकल चाहिए। यहाँ पे कोई भी आँख में मतलब प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, फुल्ली सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए, विदाउट ग्लास होना चाहिए। यहाँ पे अच्छा खासा आप लोग को यहाँ पे मेडिकली चाहिए एएलपी में। टेक्नीशियन में थोड़ा छूट वगैरह मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए एज मैंने आप लोग को बता ही दिया, एस सी एस टी वालों के लिए पाँच साल, ओबीसी वालों के लिए तीन साल रिलैक्सेशन मिलता है। देन यहाँ पे फीस वगैरह जो लास्ट टाइम लिया गया था जनरल ओबीसी वालों के लिए पाँच सौ, S C S T P W D female और जो और यहाँ पे और कैटेगरी है उनका अढ़ाई सौ रुपया लिया गया था। माइनॉरिटी वगैरह के लिए जो माइनॉरिटीज़ कम्युनिटी उनको अढ़ाई सौ रुपया लिया गया था। ये हो गया फीस का। और मैं और यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ इंपॉर्टेंट बात। तो देखिए फीस हो गया। और यहाँ पे देखिए फर्स्ट स्टेज आप लोग का साठ मिनट का होगा, पचहत्तर क्वेश्चन आएगा। ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होता है, ये, ये आप लोग का स्क्रीनिंग नेचर आता है। और ये देखिए इसमें क्या क्या सब्जेक्ट पूछा जाता है, तो mathematics, general intelligence and reasoning, science, general awareness. और देन आप लोग का होगा स्टेज टू। स्टेज टू में पंद्रह गुना लड़का को बुला आता है। यहाँ पे जो स्टेज वन में का पंद्रह गुना, जो यहाँ पे देख पा रहे total number of candidate shortlisted for पंद्रह times of total vacancy L P and technician, यानी कि पंद्रह गुना मतलब एल पी जो वैकेंसी रहता है उतने को ये बुलाता है सेकेंड स्टेज में। तो सेकेंड स्टेज में जो पेपर होगा वो पार्ट ए पार्ट बी में रहेगा, दो घंटे तीस मिनट का रहेगा। पार्ट ए में आप लोग का सौ क्वेश्चन रहेगा नब्बे मिनट का। ये आप लोग का वही रहेगा जो नॉन टेक्निकल रहेगा फुल्ली पार्ट ए में, जिसमें mathematics, general English, sorry reasoning, intelligence और basic science and engineering. Part B में आप लोग का गाइस यहाँ पे जो ये आप लोग का पार्ट ए हो गया, पार्ट बी में आप लोग का साठ मिनट रहेगा, पचहत्तर क्वेश्चन रहेगा। और ये ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा, जो ट्रेड से रिलेटेड फॉर्म भरिएगा उस ट्रेड से आप लोग का क्वेश्चन आएगा और ये पैंतीस परसेंट क्वालिफाइंग नेचर है। ये दोनों पेपर एएलपी टेक्नीशियन दोनों के लिए होगा। Then सिर्फ एएलपी वालों को इसके बाद आप लोग का साइको टेस्ट होगा और इस वाले में पैंतीस परसेंट नंबर्स लाना आप लोग का मैंडेटरी है। तो ये हो गया आप लोग का गाइस, ये बोलिए तो आप लोग का क्वालिफाई सिलेक्शन प्रोसेस हो गया। और यहाँ पे मैं क्वालिफिकेशन बता देता हूँ क्या क्वालिफिकेशन मांगा जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो असिस्टेंट लोको पायलट है इनका यहाँ पे tenth pass plus ITI pass कौन कौन सा ट्रेड में एनसीवीटी एससीवीटी दोनों चलेगा। यहाँ पे आप लोग ट्रेड वगैरह है, आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं। Then आप लोग डिप्लोमा किए हैं फिर भी एलिजिबल है, बीटेक है फिर भी एलिजिबल है। यहाँ पे एलपी का ये हो गया, टेक्नीशियन में टेंथ प्लस आईटीआई रहना चाहिए जो ट्रेड का निकलेगा टेक्नीशियन वो। और कुछ कुछ जगहों पे जो टेक्नीशियन का पोस्ट होता है वहाँ टेन प्लस टू जो रहते हैं फिजिक्स मैथ्स से वो भी फॉर्म भरते हैं। तो ये सिलेक्शन प्रोसेस रहता है। तो गाइस ओवरऑल लास्ट टाइम में मैंने पहले ही बताया छब्बीस हज़ार रिक्रूटमेंट आया था टोटल। ये पीडीएफ जो था ये देख सकते हैं संतावन पेज का था। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ, मैंने सारा डिटेल बता ही दिया हूँ। अब यहाँ पे यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट का पॉसिबिलिटी है आने की, तो देखिए बहुत ज़्यादा लीक्स वगैरह निकल कर आ रहा है। टोटल चार सन होने के जा रहा है। एक्सपेक्ट है आप लोग का मार्च से मई के बीच में आप लोग का रिक्रूटमेंट निकलने का एक्सपेक्ट मैं बता रहा हूँ, ये एक्सपेक्ट है और ज़्यादा पॉसिबिलिटी है रिक्रूटमेंट आ जाने का, ठीक है। और ये बहुत ही लीक्स वगैरह बहुत जो है ये ऑथराइज मतलब कि बोल सकते हैं बहुत जगहों से निकला है। और ये आप लोग का पॉसिबिलिटी है, मैंने पहले ही रिपीट किया और से फिर से रिपीट कर देता हूँ, मार्च से आप लोग को मई के बीच में कभी भी ये देखने को मिल सकती है। मैं ये एक्सपेक्ट बता रहा हूँ, लेकिन ज़्यादा चांस रखिए निकलने का, ठीक है। और देखिए बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट रिक्वायर मतलब कि क्या बोलते हैं रिटायरमेंट हुए हैं और बहुत ही जिस तरह से लार्जेस्ट यहाँ पे आप लोग को पता है सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला डिपार्टमेंट है, तो इस वाले डिपार्टमेंट में आप लोग का बहाली जल्दी देखने को मिल सकता है। तो I hope इस वीडियो में आप लोग को सारा इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा। और सीट की बात करूँ तो लास्ट टाइम छब्बीस हज़ार था और सीट अच्छा ही खासा आएगा, मुझे जहाँ तक लग रहा है चालीस हज़ार समथिंग प्लस ही आप लोगों को सीट देखने को मिल सकता है। तो गाइस ये था आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो। अच्छा लगने पर लाइक कीजिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।